शिव समा रहे मुझमें और मैं शून्य हो रहा हूँ। जय बोले दोस्तों, भोलेनाथ सबके साथ। तो गुरु भाई के 440 वोल्ट करंट अफेयर इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों।
तो दोस्तों, आज दिनांक 23 अप्रैल 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं गुरु भाई के जानदार जबरदस्त जिंदाबाद लाजवाब तेईस अप्रैल 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में 22 अप्रैल को वर्ल्ड अर्थ डे के रूप में मनाया जाता है दोस्तों। तो विश्व पृथ्वी दिवस के रूप में 22 अप्रैल को मनाते हैं। तो वर्ल्ड वाइड पृथ्वी प्लेनेट को बेहतर बनाने के बारे में जानकारी एवं जागरूकता फैलाने के लिए हर साल 22 अप्रैल को वर्ल्ड अर्थ डे के रूप में मनाया जाता है दोस्तों। और लोगों को एनवायरनमेंट कंजर्वेशन के बारे में प्रोत्साहित करने के लिए 22 अप्रैल को हर साल वर्ल्ड अर्थ डे के रूप में मनाया जाता है दोस्तों, जिसकी 2022 की थीम क्या थी दोस्तों? इन्वेस्ट इन our planet. यह वर्ल्ड अर्थ डे यानी कि विश्व पृथ्वी दिवस की थीम थी दोस्तों 2022 की। तो दोस्तों, हाल ही में 22 अप्रैल को वर्ल्ड अर्थ डे के रूप में मनाया जाता है दोस्तों। और दोस्तों, हाल ही में मार्च के आखिरी शनिवार को अपन ने वर्ल्ड अर्थ आवर डे के रूप में भी मनाया गया है दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में 22 अप्रैल को वर्ल्ड अर्थ डे के रूप में मनाया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में भारत के तेलंगाना राज्य में दुनिया की सबसे बड़ी इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर फैक्ट्री लगेगी। तो अमेरिका के कैलिफोर्निया में स्थित बिलिट बिलिटी इलेक्ट्रिकल ने इलेक्ट्रिक ने भारत के तेलंगाना राज्य में दुनिया की सबसे बड़ी इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर फैक्ट्री चलाएगा दोस्तों। तो तेलंगाना के हैदराबाद में, भारत के तेलंगाना में दुनिया की सबसे बड़ी three wheeler electric vehicle factory लगेंगी दोस्तों। और दोस्तों, हैदराबाद से याद आया, हाल ही में हैदराबाद में माइक्रोसॉफ्ट ने भारत का सबसे बड़ा डेटा सेंटर स्थापित करने की घोषणा की थी। और दोस्तों, हाल ही में United Nation Environment Development Programme ने मुंबई और हैदराबाद इन दोनों शहरों को tree city of the world के रूप में चुना गया था। अभी देश का पूर्ण महिला स्वामित्व वाला एफएलओ यानी कि FICCI ladies organisation manufacturing plant भी हैदराबाद में ही स्थापित किया गया था। हैदराबाद में ही स्टैचू ऑफ इक्वलिटी का भी निर्माण किया गया था, जो कि संत रामानुजाचार्य जी की स्टैचू है, 216 फीट ऊंची। और दोस्तों, भारत का पहला ओपन रॉक म्यूजियम भी हैदराबाद में ही है। भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क भी हैदराबाद में ही है। और दोस्तों, अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल से याद आया, अभी हिमाचल प्रदेश के काजा में दुनिया के सबसे ऊंचाई पर इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन स्थापित किया गया था। और गुरुग्राम हरियाणा में भारत का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन भी शुरू किया गया था। इलेक्ट्रिक व्हीकल रजिस्ट्रेशन में यूपी टॉप पे था दोस्तों। और भारत का पहला फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल जिसका नाम है मिराई, जो कि टोयोटा कंपनी ने लॉन्च किया है, उसको यह एक भारत का पहला फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल है जो कि पूरी तरह से हाइड्रोजन से चलता है। और दोस्तों, हाल ही में ई साइकिल को इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी में शामिल करने वाला भारत का पहला प्रांत दिल्ली बन गया दोस्तों। और दोस्तों, भारत की पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी गुजरात की केवड़िया बन गई। तो दोस्तों, हाल ही में भारत के तेलंगाना राज्य में दुनिया की सबसे बड़ी थ्री व्हीलर इलेक्ट्रिक फैक्ट्री लगेगी दोस्तों, जो कि अमेरिका के कैलिफोर्निया में स्थित बिलिटी इलेक्ट्रिक ने समझौता करके यह सबसे बड़ी elect three wheeler electric factory लगाई जाएगी दोस्तों। हैदराबाद के तेलंगाना तेलंगाना के हैदराबाद में। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में अजय कुमार सूद जी को भारत सरकार ने प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र के रूप में नियुक्त किया गया। तो दोस्तों प्रधानमंत्री के विज्ञान प्रौद्योगिकी और नवाचार सलाहकार परिषद के सदस्य अजय कुमार सूद जी को भारत सरकार ने प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र के रूप में नियुक्त किया गया दोस्तों। और दोस्तों प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार यानी कि प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र के रूप में अभी भारत सरकार ने अजय कुमार सूद जी को नियुक्त किया गया दोस्तों। और दोस्तों हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र कौन है? अजीत डोभाल जी। अभी अभी डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र भी चुने गए थे जो कि विक्रम मिश्री है। और दोस्तों फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के अध्यक्ष के रूप में टी राजा कुमार जी को नियुक्त किया गया था। National financial authority of India के अध्यक्ष के रूप में अजय भूषण पांडे जी को नियुक्त किया गया था। संजीव मेहता अभी फिक्की के अध्यक्ष बन गए थे। तो दोस्तों हाल ही में अजय कुमार सूद जी को भारत सरकार ने प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र यानी कि प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में इन्विक्टस गेम्स 2022 का आयोजन नीदरलैंड देश में किया गया। तो इन्विक्टस गेम्स यह पैरा गेम्स की तरह ही होते हैं। तो इन्विक्टस गेम्स में एक्स मिलिट्री मैन पार्टिसिपेट करते हैं जो घायल या बीमार हुए हो। और दोस्तों पहली बार 2014 में लंदन में आयोजित किया गया था इन्विक्टस गेम्स का पहला संस्करण। और दोस्तों यह इन्विक्टस गेम्स 2020 में ही होने थे, पर ड्यू टू कोविड नाइन्टीन दो हज़ार बाईस में नहीं हो सके, दो हज़ार बीस में नहीं हो सके, इसीलिए 2022 में आयोजित किए गए, जो कि नीदरलैंड देश में हेग नीदरलैंड में आयोजित किए गए इन्विक्टस गेम्स 2022। और दोस्तों 2023 में जर्मनी में होंगे इन्विक्टस गेम्स का तीसरा संस्करण। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में तमिलनाडु में पहली बार एक सीवीड पार्क को स्थापित किया जाएगा। तो दोस्तों हाल ही में तमिलनाडु में पहली बार समुद्री शैवाल पार्क यानी कि सीवीड पार्क को स्थापित किया जाएगा। तो दोस्तों हमारे मत्स्य पालन, पशुपालन व डेयरी मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला जी ने तमिलनाडु में पहली बार एक सीवीड पार्क को स्थापित किया जाएगा दोस्तों, जो कि समुद्री शैवाल पार्क के नाम से जाना जाता है। तो मछुआरों के आजीविका में सुधार करने के लिए तमिलनाडु में देश का पहला सीवीड पार्क को स्थापित किया जाएगा और भारत देश का पहला सीवीड पार्क यानी कि समुद्री शैवाल पार्क होगा दोस्तों, जो कि तमिलनाडु में स्थापित किया जाएगा। जिसका उद्देश्य क्या है तो समुद्री शैवाल की खेती को बढ़ावा देना, जिससे मछुआरों की आजीविका में सुधार किया जा सके। तो दोस्तों इसीलिए हाल ही में तमिलनाडु में पहली बार एक सीवीड पार्क को स्थापित किया जाएगा दोस्तों। और दोस्तों यह प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत तमिलनाडु में दुनिया देश का पहला सीवीड पार्क स्थापित किया जाएगा, समुद्री शैवाल पार्क स्थापित किया जाएगा। तो दोस्तों हाल ही में तमिलनाडु राज्य में पहली बार सीवीड पार्क को स्थापित किया जाएगा, जो कि समुद्री शैवाल पार्क के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में लद्दाख और हिमाचल प्रदेश राज्य को जोड़ने के लिए सबसे ऊंची सुरंग बनाई जाएगी। तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन दुनिया की सबसे ऊंची सुरंग बनाएगा, जो कि लद्दाख और हिमाचल प्रदेश राज्य को जोड़ने का काम करेगा।
और दोस्तों 2025 तक लद्दाख और हिमाचल प्रदेश राज्य को जोड़ने के लिए सबसे ऊंची सुरंग बनाई जाएंगी। दोस्तों प्रोजेक्ट योजक के तहत बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा दुनिया की सबसे ऊंची सुरंग बनाई जाएगी। तो शिंकुला पास के नीचे बनाई जाएगी यह सुरंग, जो कि 16,580 फीट ऊंचाई पर बनेगी यह टनल दोस्तों, और जिसका नाम होगा शिंकुला टनल दोस्तों, और जिसकी लंबाई कितना होगा तो 4.25 किलोमीटर लंबी टनल होगी दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में लद्दाख और हिमाचल प्रदेश राज्य को जोड़ने के लिए सबसे ऊंची सुरंग बनाई जाएगी दोस्तों शिंकुला पास पर। और दोस्तों अभी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने उमलिंगला पास पर लगभग 19,000 फीट की ऊंचाई पर एक सड़क का निर्माण किया गया था। यह दुनिया की सबसे ऊंची मोटरेबल सड़क है, ऐसा इनको वर्ल्ड रिकॉर्ड ने भी नमूद किया था। और दोस्तों हाल ही में दस हज़ार, हाल ही में टनल के बारे में बात है तो अभी अटल टनल का भी उद्घाटन किया गया था, जो कि 9.02 किलोमीटर लंबी है, मनाली लेह मार्ग पर स्थित है दोस्तों। और दोस्तों 10,000 फीट से ऊपर दुनिया की सबसे लंबी नेशनल हाईवे टनल के रूप में वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में भी नाम दर्ज किया जा चुका है दोस्तों अटल टनल का। और दोस्तों टनल से याद आया जम्मू कश्मीर की चेनारी नाशेरी टनल, जो कि भारत की सबसे लंबी टनल है दोस्तों, जिसका नाम अभी डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल रखा गया है दोस्तों, जिसकी लंबाई है 9.20 किलोमीटर। तो दोस्तों हाल ही में लद्दाख और हिमाचल प्रदेश राज्य को जोड़ने के लिए सबसे ऊंची सुरंग बनाई जाएगी, जो कि शिंकुला पास के नाम से जानी जाएगी, शिंकुला टनल के नाम से जानी जाएगी, जो कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा, जिसको अपन शॉर्ट फॉर्म में ब्रो भी कहा जाता है, ब्रो बनाएगा दुनिया की सबसे ऊंची लंबी सुरंग दोस्तों, जो कि लद्दाख और हिमाचल प्रदेश राज्य को जोड़ने का काम करेगी दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में मनोज कटियार जी को director general of military operations के रूप में नियुक्त किया गया। तो लेफ्टिनेंट जनरल मनोज कुमार कटियार जी को director general of military operations के रूप में नियुक्त किया गया दोस्तों। तो सैन्य अभियान के महानिदेशक के रूप में मनोज कटियार जी को नियुक्त किया गया। मनोज से याद आया होगा दोस्तों, हाल ही में मनोज पांडे जी हमारे उनतीसवें आर्मी चीफ बने, मनोज सोनी जी यूपीएससी के अध्यक्ष बने, देवाशीष पांडा जी इरडाई के अध्यक्ष बने। तो दोस्तों हाल ही में मनोज कटियार जी को director general of military operations के रूप में नियुक्त किया गया है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में आइवरी कोस्ट देश के प्रधानमंत्री के रूप में पैट्रिक एची जी को नियुक्त किया गया। तो आइवरी कोस्ट के राष्ट्रपति जी ने आइवरी कोस्ट देश के प्रधानमंत्री के रूप में पैट्रिक एची जी को नियुक्त किया गया। फिर से एक बार आइवरी कोस्ट के राष्ट्रपति जी ने आइवरी कोस्ट देश के प्रधानमंत्री के रूप में पैट्रिक एची जी को नियुक्त किया गया है दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में आइवरी कोस्ट देश के प्रधानमंत्री के रूप में पैट्रिक एची जी को नियुक्त किया गया दोस्तों। और दोस्तों हाल ही में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री बने थे शहबाज शरीफ जी। हंगरी की पहली महिला प्रेसिडेंट कैटलिन नोवाक जी बन गई थी और चिली के सबसे युवा प्राइम मिनिस्टर गैब्रियल बोरिक जी बन गए थे। तो दोस्तों हाल ही में आइवरी कोस्ट देश के प्रधानमंत्री के रूप में पैट्रिक अची जी को नियुक्त किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में नरेश कुमार जी को दिल्ली के नए चीफ सेक्रेटरी यानी कि मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया। तो दोस्तों आईएएस ऑफिसर नरेश कुमार जी को दिल्ली के नए मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया। और विजय देव की जगह लेंगे नरेश कुमार जी, जो कि दिल्ली के नए मुख्य सचिव चीफ सेक्रेटरी के रूप में नियुक्त किए गए। और दोस्तों अरुणाचल प्रदेश के मुख्य सचिव थे दोस्तों अब तक नरेश कुमार जी, और उनकी ही जगह पे अभी धर्मेंद्र काम करेंगे अरुणाचल प्रदेश के चीफ सेक्रेटरी के रूप में दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में नरेश कुमार जी को दिल्ली के नए चीफ सेक्रेटरी के रूप में नियुक्त किया गया। और दोस्तों हाल ही में पंजाब के चीफ मिनिस्टर भगवंत मान जी बन गए थे, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अध्यक्ष डॉक्टर एस राजू जी बन गए थे। और हाल ही में नेशनल मैरीटाइम सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर के रूप में जी अशोक कुमार जी को नियुक्त किया गया था। तो दोस्तों हाल ही में नरेश कुमार जी को दिल्ली के नए मुख्य सचिव चीफ सेक्रेटरी के रूप में नियुक्त किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने फिनक्लूवेशन नामक पहल को शुरू किया। तो भारत के हर व्यक्ति को बैंक को बैंक से जोड़ने के लिए इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने फिनक्लूवेशन नामक पहल को शुरू किया। तो फाइनेंशियल इंक्लूजन से ही बना है दोस्तों फिनक्लूवेशन। तो दोस्तों हाल ही में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने फिनक्लूवेशन नामक पहल को शुरू किया। और दोस्तों हाल ही में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने ग्राहकों के डोर स्टेप पेमेंट बिल पेमेंट्स के लिए national payment council of India या कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी कि एनपीसीआई के भी साथ समझौता किया था इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने। तो बात अभी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की है, जिसकी स्थापना 2018 में हुई थी, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। तो दोस्तों हाल ही में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने फिनक्लूवेशन नामक पहल को शुरू किया है। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में राघव चड्ढा जी को यंग ग्लोबल लीडर अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो दोस्तों आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा जी को यंग ग्लोबल लीडर अवार्ड के रूप में सम्मानित किया गया। तो forum of young global leader committee द्वारा आपके राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा जी को यंग ग्लोबल लीडर अवार्ड से सम्मानित किया गया। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन की मेज़बानी महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई शहर करेगा। तो दोस्तों इंटरनेशनल क्रूज कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई शहर करेगा। हमारे union minister for port shipping and waterways and AYUSH मंत्रालय जो कि सर्बानंदा सोनोवाल जी है, इन्होंने ही अभी घोषणा की कि भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन की मेज़बानी मुंबई शहर करेगा दोस्तों। और यह मंत्रालय यानी कि ministry for port shipping and waterways, port authority of Mumbai और फिक्की के सहयोग के साथ भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन यानी कि अंतर्राष्ट्रीय क्रूज कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई शहर करेगा दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन यानी कि इंटरनेशनल क्रूज कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई शहर करेगा दोस्तों। तो दोस्तों यह थे तेईस अप्रैल 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। दोस्तों आज अपन क्या पढ़े उसकी एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो हाल ही में 22 अप्रैल को वर्ल्ड अर्थ डे के रूप में मनाया जाता है, विश्व पृथ्वी पृथ्वी दिवस के रूप में मनाया जाता है। और दोस्तों, हाल ही में भारत के तेलंगाना राज्य में दुनिया की सबसे बड़ी थ्री व्हीलर इलेक्ट्रिक फैक्ट्री लगाई जाएगी दोस्तों तेलंगाना के हैदराबाद में। हाल ही में अजय कुमार सूद जी को भारत सरकार ने प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र यानी कि सलाह प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया। हाल ही में इनविक्टस गेम्स 2022 का आयोजन नीदरलैंड देश में किया गया दोस्तों। और दोस्तों, हाल ही में तमिलनाडु में पहली बार एक सीवीड पार्क को स्थापित किया जाएगा। समुद्री शैवाल पार्क को तमिलनाडु में भारतवर्ष में सबसे पहले स्थापित किया जाएगा। हाल ही में लद्दाख और हिमाचल प्रदेश राज्य को जोड़ने के लिए सबसे ऊंची सुरंग बनाई जाएगी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा। और हाल ही में मनोज कटियार जी को director general of military operation यानी कि सैन्य अभियान के महानिदेशक के रूप में मनोज कटियार जी को नियुक्त किया गया। हाल ही में आइवरी कोस्ट देश के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से एक बार पैट्रिक एची जी को नियुक्त किया गया। हाल ही में Naresh Kumar the IAS officer जी को दिल्ली के नए मुख्य सचिव चीफ सेक्रेटरी के रूप में नियुक्त किया गया। हाल ही में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने फिनक्लूवेशन नामक पहल को शुरू किया। हाल ही में राघव चड्ढा जी को यंग ग्लोबल लीडर अवार्ड से सम्मानित किया गया। हाल ही में भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन की मेजबानी महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई शहर करेगा। तो दोस्तों, यह थे तेईस अप्रैल 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। आशा करता हूँ आपको पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए होंगे तो दोस्तों लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और दोस्तों ऐसे ही day to day current affair classes, उनकी रिवीजन क्लासेस और जनरल नॉलेज क्लासेस पाने के लिए गुरु भाई के 440 वोल्ट करंट अफेयर इस चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और one liner current affairs PDF पाने के लिए हमारे TELEGRAM CHANNEL को फॉलो कीजिए। दोस्तों link is in the description box below. This is Guru भाई साइनिंग ऑफ। जय शंकर महाराज दोस्तों, जय बोले।